आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओज के बारे में। बहुत सारे लोगों का सवाल था कि यार ओज क्या होता है, इसके बारे में कुछ समझाइए। ayurved में जो खाना पचने के नियम बताए गए कि सबसे पहले जठराग्नि काम करेगी, उसके बाद रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र बनेगा, <clears throat> उसके बाद अंत में ओज का निर्माण होता है। ठीक, ओज को हम मॉडर्न के हिसाब से नहीं समझ सकते, ये कुछ भी नहीं है मॉडर्न के हिसाब से, कुछ भी नहीं है। ठीक है, कोई मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं है इसका, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप माइक्रोस्कोप के नीचे देख सको, समझ सको। तो इसको एलोपैथी के पॉइंट ऑफ व्यू से या मॉडर्न साइंस के हिसाब से हम नहीं समझा सकते। ayurved के हिसाब से ओज हमारे शरीर का सार होता है। ओज क्या चीज़ है ये आप समझ सकते हो यदि आप किसी भी जो भी व्यक्ति आपको फिट लगते हैं, ठीक है, हीरोइंस लोग मानते हैं कि बहुत फिट होते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, डाइट रेगुलर लेते हैं वगैरह वगैरह। अगर आप किसी भी दस हीरोइन के विदाउट मेकअप फ़ोटो देखो, ठीक है, विदाउट मेकअप, उसके बाद आप ये समझ सकते हो कि किस व्यक्ति का ओज ज़्यादा है, किस व्यक्ति का ओज कम है। एक डिफरेंट टाइप का स्किन टेक्सचर होता है जो ज़्यादा हेल्दी होता है कंपैरिजन में, स्किन ज़्यादा ग्लोइंग रहती है, पर्सनैलिटी ज़्यादा ग्लोइंग रहती है और आंखों में एक अलग प्रकार की चमक होती है। ठीक है, अलग प्रकार इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि इसको समझाना आ, आसान काम नहीं है, कोई ऐसा शब्द नहीं है जिससे मैं आपको समझा सकूँ। यदि हम किसी पुराने ऋषि मुनियों को देखें, पुराने आप रामायण महाभारत देखते होगे तो कोई ऋषि होते थे ना जो कहीं बैठकर तपस्या ऐसे करते थे, तो उनके आसपास का पूरी जो उनकी कुटिया होती थी वो चमकने लगती थी। ये जो चीज़ होती है इसी को ओज कहा जाता है। ये हमारे शरीर से बाहर निकलने वाला विकिरण है, हमारे शरीर से बाहर निकलने वाली एक एनर्जी है जो कि हमारे पूरे शरीर को कवरिंग करके रखती है। इसी ओज के कारण कभी-कभी कोई व्यक्ति आपको बिना किसी कारण के अच्छा लग सकता है, कभी-कभी किसी कोई व्यक्ति को देखकर ही आपको फीलिंग आती है कि यार ये बंदा सही नहीं है या बंदी सही नहीं है। ठीक है, ये जो चीज़ है ये ओज होती है। ओज का हमारे शरीर में क्या काम है, ठीक है, ओज सबसे पहले तो हमारे शरीर का सार है। यदि आपके शरीर में ओज ख़त्म हो जाएगा तो आपकी मृत्यु हो जाएगी। अल्टीमेटली आपके शरीर को जो पोषण प्रदान करने का काम करता है, जो जिंदा बनाए रखने का काम करता है, वो ओज करता है। ओज से ही शरीर की सप्त धातुओं की पुष्टि होती है। ये बड़ा ही डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, एक साइकिल वाला कॉन्सेप्ट है। ओज की वजह से ओज हमारे शरीर में saptdhatu के बाद में बनता है, रस रक्त मांस में अस्थि मज्जा शुक्र, और उसके बाद में ओज का निर्माण होगा। लेकिन यही ओज है जो इन सप्त धातुओं के निर्माण को करवाएगा, यानी कि ये पूरी एक साइकिल है। यदि आपके शरीर में ओज कम होने लगेगा तो धीरे धीरे आपकी सप्त धातुएं भी सूख जाएंगी, कम हो जाएंगी।
हमारे मन की सभी प्रकार की चेष्टाओं को करवाने का काम ओज करता है। आपकी जो दृढ़ संकल्प शक्ति होती है ना, कई लोग आपने देखे होंगे ना, कुछ लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, करना क्या है समझ में नहीं आ रहा, दिमाग में इतने प्रकार के थॉट आते हैं कि यार ये भी करते हैं वो भी करते हैं। ऐसे लोगों में अक्सर ओज का क्षय रहता है, ओज कम रहता है। ओज बढ़ा हुआ रहेगा तो आपका दृढ़ संकल्प रहेगा, ठीक है। जो दृढ़ संकल्प वाले व्यक्ति होते हैं, कुछ चीज़ ठान ली तो ठान ली, नहीं करना तो नहीं करना, एग्ज़ाम पास करके रहना है तो हम एग्ज़ाम पास करके रहेंगे, यदि हमें कुछ काम करना है तो हम करके रहेंगे। ये वाला जो दृढ़ संकल्प होता है पॉजिटिव वे में, ये नहीं कि किसी का खून करना है, बैंक लूटना है, वो नहीं। अगर आपका दृढ़ संकल्प है तो ऐसे लोगों में ओज काफ़ी ज़्यादा रहता है, यानी कि हमारे मन की शक्ति को बनाए रखने का काम ओज करता है। हमें प्रसन्न रखने का काम, हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाए रखने का काम, हमें हृदय को, हमारे हृदय को एक्टिवेट रखने का काम, ठीक है, उसके पाल्पिटेशन वाला एक्टिवेशन नहीं, आपका हृदय प्रसन्न रहे, आपका मन प्रसन्न हो, ये काम ओज के कारण होता है, ठीक है। ये ओज के फंक्शन है और इसके फंक्शन के द्वारा ही आप इसको समझ सकते हो, इसके फंक्शन के द्वारा ही आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये ओज के गुण हैं। हमारे शरीर में ओज के जो कम होने के कारण होते हैं कि ओज आपके शरीर में कम हो जाए, उसके तीन कारण हो सकते हैं। पहली चीज़ तो खाना पीना, ठीक है, आप जो खाना पीना खाते हो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अनशन करना, यानी कि खाना नहीं खाना। यदि आप लंबे समय तक खाना नहीं खाओगे तो आपके शरीर में ओज का क्षय हो जाता है। इसके अलावा जो लोग विरुद्ध आहार करते हैं, यानी कि ऊटपटांग खाना खाते हैं, मिक्सचर खाना खाते हैं, दूध के साथ नमक का सेवन कर रहे हैं, सरसों के तेल में ऊटपटांग चीज़ें बना के पका रहे हैं और खाना खाने के बाद तेल पे तेल वगैरह लेने के बाद में ठंडा पानी पी रहे हैं, ऐसे लोगों में लंबे समय में ओज का क्षय हो जाता है और फिर अलग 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 प्रकार की बीमारियाँ पैदा होती हैं। इसके बाद यदि आपके शरीर में आप ऐसा खाना खा रहे हो, आप इस प्रकार का खाना ले रहे हो जिसमें पोषक तत्वों की कमी है, तो भी अल्टीमेटली आपके शरीर में ओज का क्षय हो जाएगा। ये होते हैं आहारज कारण। लेकिन आहारज कारण का जो रोल होता है वो केवल 20% होता है, यानी कि बहुत ही कम होता है। ओज का कंप्लीट डिपेंडेंस आहार के ऊपर नहीं होता, उसके अलावा दूसरे कारणों के ऊपर ज़्यादा होता है। दूसरे कारण कौन से हैं? विहारज। विहारज में सबसे ज़्यादा आता है अति व्यवहार करने से। जो लोग मुझसे काउंटर क्वेश्चन करते हैं कि मस्टरबेशन बिल्कुल नेचुरल चीज़ है, नाइटफॉल होना नेचुरल चीज़ है, उन सभी लोगों के लिए बता दूं कि अति व्यवहार, याद रखना यहाँ अति वर्ड जुड़ा हुआ है, केवल व्यवहार नहीं है, अति जुड़ा हुआ है। जो लोग ज़्यादा मस्टरबेशन करते हैं, जिनको ज़्यादा नाइटफॉल होता है, ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं, किसी भी प्रकार के अष्टमैथुन में बताए हैं, जो लोग भी ज़्यादा करते हैं उनको अल्टीमेटली ओज का क्षय हो जाता है और ओज का क्षय हो जाने के कारण उनको सभी प्रकार की जो प्रॉब्लम होती हैं वो होने लगती है। मतलब स्किन के, मतलब पूरी स्किन में पे, पेन होना, स्किन का ग्लो कम हो जाना, आंखों का कम हो जाना, रोशनी कम होना, हाथ पैरों का दर्द देना, इस प्रकार के जो सिम्टम आते हैं ना वो ओज क्षय के कारण आते हैं। जबकि अति व्यवहार यानी कि अति मस्टरबेशन या सेक्स या नाइटफॉल के कारण आपके शरीर में ओज का क्षय हो जाता है।
इसके बाद है अतिश्रम करना, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करना, एक्सर्शन करना, एक्सरसाइज नहीं सॉरी एक्सर्शन करना, अपनी क्षमता से ज़्यादा काम करना, ठीक है। ये हो जाता है जब आप ऐसी नौकरी में होते हो जब आपका शरीर उसको साथ नहीं दे रहा है लेकिन फिर भी आप उस काम को कर रहे हो, तब आपके शरीर में अल्टीमेटली ओज का क्षय हो जाता है। ये तभी होता है जब 60-70 साल की एज तक आप कोई एक घिसा पिटा काम करते हो जो आपको पसंद नहीं है। ये जो बीपी डायबिटीज़ जो ओल्ड एज वाले में हो जाती है, ठीक है, टेंशन के कारण, उसका बहुत बड़ा कारण ओज का क्षय होना है। उसके बाद मानसिक कारण होते हैं, ज़्यादा क्रोध आ रहा है, बहुत ज़्यादा चिंता रहती है, बहुत ज़्यादा आपको टेंशन रहती है, ठीक है, उदासी का होना, आप डिप्रेशन में रहते हो, आप पॉजिटिव कुछ देख ही नहीं पाते, आपको हर समय निगेटिव निगेटिव हर चीज़ निगेटिव दिखाई देती है, इसके कारण भी आपके शरीर में ओज का क्षय हो जाता है। इसके अलावा वृद्धावस्था में आप जब बुढ़ापे में आते हो तो धीरे धीरे करके ओज का क्षय होता है, वो नेचुरल क्षय है, होता है, सभी में होता है और नॉर्मल हमारे शरीर की प्रक्रिया है। इसके बाद शरीर में चोट लग जाने पर, यदि आपके शरीर में किसी भी प्रकार से बाहरी आघात हो या फिर वायरस बैक्टीरिया फंगस का लॉन्ग टर्म का इन्फेक्शन हो बहुत लंबे समय तक, तब भी आपके शरीर में ओज का क्षय हो जाता है, ठीक है। अब ओज क्षय को दूर कैसे करना है, अब आप बोलोगे चिकित्सा तो बताओ यहाँ पे, तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जानना ज़रूरी है कि ओज का निर्माण सप्त धातुओं के निर्माण के बाद हो रहा है। स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है? जठराग्नि से। यदि आप चाहते हो कि आपके शरीर में ओज प्रॉपर बना रहे तो आपको जठराग्नि के ऊपर फोकस करना होगा, जठराग्नि के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा कि आपका डाइजेशन अग्नि, ठीक है, जठराग्नि डाइजेशन कराने वाली अग्नि किस प्रकार की है और उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी लाइफ स्टाइल और खाना पीना सेट करना होगा। यदि ये चीज़ आपकी सेट रहेगी तो आपकी जो सप्त धातुएं हैं वो बढ़िया रहेंगी, ऑटोमेटिक रहेंगी, सब कुछ अच्छा रहेगा, सेट रहेगा। सप्त धातुएं अच्छी होंगी तो फिर ओज भी प्रॉपर अमाउंट में रहेगा, ओज भी अच्छे से बनेगा और अपने सभी कार्यों को कर पाएगा। चलिए आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Good bye.